PlanIAS में आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने लाएंगे UPSC prelims Polity की booklist क्या होनी चाहिए। जैसा कि हमने देखा 2023 का जो पेपर था उस हिसाब से अगर हम 2024 की तैयारी करना चाहें तो क्या बुक्स हमको पढ़नी चाहिए, कैसे हमको पढ़ना चाहिए, आइए डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले तो हमको पता होना चाहिए कि टॉपिक्स क्या हैं, और इनके लिए सबसे पहले हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है prelims के 1995 से 2023 तक, उनको एक बार देखना पड़ेगा, उनके टॉपिक्स क्या हैं। जैसे इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट 2018 में भी आया हुआ है, 2023 में भी आ गया। जैसे शेड्यूल्ड एरियाज, ये रिपीटेड टॉपिक है, 2000 के दशक में आया हुआ है। जैसे मनी बिल 2018 में आया हुआ है, 2020 में आया हुआ है prelims में, 2023 में आ गया। तो हम जब तक थीम्स और टॉपिक्स को नहीं समझेंगे हम बुक्स को नहीं पढ़ पाएंगे। उसी हिसाब से अगर prelims में कोई क्वेश्चन आ रहा है तो मेंस में अगर आ रहा है तो वो भी रिपीट हो रहा है। जैसे कि बहुत से ऐसे क्वेश्चंस हैं like freedom of speech article 19 mains में आया हुआ है, prelims में भी आया हुआ है। तो उस हिसाब से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हमको मेंस से भी करने हैं 2013 से लेकर 2013 से लेकर 2023 तक के। अब थीम्स हमारे क्लियर हैं। अब बात आती है किताबों की, तो हमको कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए। तो लक्ष्मीकांत जो है ऐसी किताब है कि अगर 15 क्वेश्चन prelims में आ रहे हैं तो उन 15 में से हमारे 9 से 8 क्वेश्चन लक्ष्मीकांत से हो जाएंगे। लेकिन उसके बाद अब जो पैटर्न हो गया है, जिस हिसाब से क्वेश्चंस डिफरेंट आ रहे हैं, अजीब आ रहे हैं, उनको देखते हुए और क्या-क्या चीज़ें हम कर सकते हैं, आइए डिस्कस करते हैं। PlanIAS आपको इन सब डिटेल्स में भी ले जा रहा है। तो सबसे पहले तो हमको इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन आर्टिकल्स पढ़ने हैं एक साल के, क्योंकि वहां से क्वेश्चंस फंसे हैं। आप 2023 का पेपर उठा के देखिएगा, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट पर जो स्टेट्स के पौंडीचेरी, केरला, मध्य प्रदेश के जो वोट शेयर का जो एनालिसिस है वो इंडियन एक्सप्रेस के एक एक्सप्लेन्ड आर्टिकल से कॉपीड है। फिर करंट अफेयर्स की मैगजीन एक साल की हम कोई सी भी पढ़ सकते हैं, उनसे वो क्वेश्चंस होंगे जो normally current affair magazines cover करती हैं। नाउ अब यहाँ पर नॉर्मली कोचिंग्स यहीं रुक जाते हैं, लेकिन हम PlanIAS में आपको और डिटेल्ड एनालिसिस बताते हैं हमको और क्या करना चाहिए। तो जो मैंने ऊपर बताया आपको कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस prelims और मेंस के हमको करने हैं, इनके टॉपिक्स नोट कर लीजिए, जैसे election of president, vice president, legislative councils का एबॉलिशन, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनी कैसे, ये सब आ चुके हैं टॉपिक्स। अटॉर्नी जनरल, कैग। अब इन थीम्स को जो कि प्रीवियस ईयर में रिपीटेड हैं उनको हमको डीडी बसु से सिलेक्टिवली पढ़ना है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि 2023 में क्वेश्चन आया ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ क्या है, तो लक्ष्मीकांत में दिया हुआ है फेयर एप्लीकेशन ऑफ लॉ, जिसे कि ऑप्शन सी बनता है, जैसा कि वो क्वेश्चन पूछा गया। आप देखिएगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये दो हज़ार तेरह तेईस का है, लेकिन डीडी बसु में इसका आंसर नेचुरल जस्टिस दिया हुआ है। तो हो सकता है 2024 के लिए दो से तीन क्वेश्चन ऐसे फंस जाएं जो हो तो थीम से, टॉपिक से, लेकिन उनकी स्टडी के लिए हमको डीडी बसु पढ़ना पड़े। तो।